हेलो एवरीवन, आप लोग की अपनी चैनल Payal cooking में बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं बहुत ही स्वादिष्ट mithaai ki recipe लेके आई हूँ और ये दिवाली के लिए बहुत ही अच्छी mithaai ki recipe है। इसको बनाने के लिए आपको गैस भी जलाने की आवश्यकता नहीं है और एक बार इसको बना लेंगे तो इसको बार बार बनाएंगे। चलिए बनाते हैं इसको। इसको बनाने के लिए हम पीसी हुई शक्कर ले लिए, चीनी को मतलब मिक्सर ग्राइंडर में पीस के और इसी में इलायची का पाउडर भी ले, एक कटोरी नारियल का बुरादा ले लिए हैं और एक कटोरी मिल्क पाउडर ले लिया। आप कोई भी मिल्क पाउडर ले सकते हैं, पैकेट वाला भी ले सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और इन सारे चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और उसके बाद इसमें थोड़ा थोड़ा करके दूध का मलाई डालेंगे। एक साथ ज़्यादा नहीं डालना है, बिल्कुल कम कम डालना है, नहीं तो ये सारे गीले हो जाएंगे और बहुत ही मतलब दिक्कत हो जाएगी अगर चिपचिपी मिठाई हमारी बन जाएंगी। और बहुत ही आसान मतलब mithaai ki recipe है, इस दिवाली पे आप ज़रूर ट्राई करें। और अच्छे से इसको ऐसे करके धीरे धीरे हाथ लगाते जाएंगे, फिर ये मतलब चिपचिपी होती जाएंगी, क्योंकि चीनी है ना, थोड़ा थोड़ा अगर दूध की मलाई डालेंगे उससे ही हो जाती है। बिल्कुल मतलब गीली नहीं बनाना है, टाइट बनाना है। ऐसे करके करके और दो भाग में इसको बांट लेंगे, क्योंकि दो भाग कलर का मिठाई हम बना रहे हैं। दो भाग में कर, अगर आप एक कलर का बनाना चाहते हैं तो इसी इसी तरह एक कलर का भी बना सकते हैं, लेकिन दीपावली है इसलिए थोड़ा अलग मतलब बनाना बना रही हूँ। और इसमें थोड़ा सा ऑरेंज कलर डाल दी हूँ और अच्छे से इसको मिक्स कर ली हूँ। और वाइट वाले पार्ट को पहले कर लेंगे, क्योंकि मतलब अगर येलो वाले को करेंगे ना तो कलर लग जाएगा, इसलिए पहले वाइट वाले का कर लें, फिर आप कोई भी दूसरा कलर लगाएं तो उससे पहले वाइट वाले का कर लें। और इसको बेलन की मदद से हम इसको बेल लेंगे। किनारे फट रहा है उसको हाथ से थोड़ा सा ऐसे दबा और वाइट वाले के ऊपर ही येलो वाला भी रख के और थोड़ा थोड़ा बेलन की मदद से ऐसे बेल लेंगे। किनारा फट रहा है उससे कोई मतलब नहीं, बाद में जब इसको roll करेंगे तो ये सब सही हो जाता है, कोई दिक्कत नहीं आती है। और अच्छे से चम्मच से इसको मतलब ऐसे दबा के कर सकते हैं, या थोड़ा सा हाथ में दूध या घी लगा के इसके किनारे को आप सही कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। और फिर ऊपर से ऐसे फोल्ड करके इसको अच्छे से राउंड राउंड कर लेंगे। सच में फ्रेंड बहुत ही टेस्टी मिठाई बन के तैयार होती है। इस दीपावली पे आप ज़रूर ट्राई करें। और दिवाली पास आ रही है, Karva Chauth है, किसी भी आप ट्राई कर सकते हैं। बहुत ही आसान रेसिपी है, मात्र 10 minut में आप इसको बना के तैयार कर सकते हैं। फिर इसको ऐसे सेट करके और इसको एक पेपर में लपेट के और फ्रीज फ्रीज में या फ्रीज़र में 10-15 मिनट के लिए रख दें। हमारा खूब अच्छा मतलब ये roll तैयार हो जाएगा। और दीपावली है तो थोड़ा सा चांदी का वर्क लगाना तो बनता है, तो थोड़ा सा चांदी के वर्क से इसको गार्निश कर दी हूँ। आप इसको ड्राई फ्रूट से भी गार्निश कर सकते हैं, लेकिन अगर ड्राई फ्रूट लगाना है तो फ्रिज में रखने से पहले ही इसमें लगा दें, नहीं तो बाद में कड़क हो जाती है ना, तो नहीं मतलब नहीं हो, ऐसे नहीं चिपकेगा ड्राई फ्रूट। और अच्छे से इसका कटे, देखिए कटने से पता चल रहा है कितनी अच्छी हमारी मिठाई बन के रेडी हुई। प्लीज़ फ्रेंड एक बार बनाएं ज़रूर और प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना नहीं भूलें। और बहुत ही स्वादिष्ट स्वादिष्ट mithaai ki recipe मेरे चैनल पर है, एक बार ज़रूर चेक करें और बना बना के बताएं कैसी बनी है।
देखिए कितनी सुंदर हमारी दो कलर की मिठाई लग रही है। कोई नहीं कहेगा कि आप घर पे बनाए हो। ट्राई ज़रूर करें। प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना नहीं भूल भूलें। ऊपर से थोड़ा सा पिस्ता भी लगा दी हूँ कि ताकि देखने में अच्छा लगे। दीपावली पे आप बना सकते हैं, किसी भी त्यौहार पे बना सकते हैं, ऐसे खाने के लिए भी बना सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। तोड़ के भी दिखा देती हूँ कितनी अच्छी, कितनी क्रीमी मिठाई बन के तैयार हुई है। फिर मिलती हूँ एक नए वीडियो के साथ, तब तक हाँ thank you guys.